हाय एवरीवन, आइए आज के इस वीडियो में समझते हैं कि सरल अस्थायी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं। ओके, तो पौधे में सरल अस्थायी ऊतक जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला है मृदु ऊतक। ओके, अब मृदु ऊतक क्या है आइए समझते हैं। देखिए, मृदु ऊतक पौधे में व्यापक रूप से विस्तृत होते हैं, वितरित होते हैं। इसकी कोशिकाएं सजीव, पतली दीवार की तथा अंडाकार, बहुभुजी या दीर्घ होती है, यानी बड़ी होती है। इसमें जगह जगह हो भी सकती है और नहीं भी। ओके, मृदु ऊतक की प्रत्येक कोशिका में बहुत सारे केंद्रीय रिक्ति रिक्तीकरण होते हैं। ओके, ऊतक में पर्ण हरित, पर्ण हरित यानी क्लोरोफिल होता है, जिसे मृदु ऊतक कहते हैं। इसका मुख्य कार्य भोजन बनाना तथा संग्रह करना है। ठीक है, इसी तरह स्थूल कोण इसका नेक्स्ट टाइप है स्थूल कोण ऊतक। ठीक है, तो यह एक सजीव ऊतक है जो पौधे के कठोर भाग में पाया जाता है। इसकी कोशिकाएं पतली दीवार की परंतु कोनों पर मोटी होती है, जहां पर कई कोशिक संख्या में कई संख्या में कोशिकाएं जुड़ती है। यहाँ सेल्यूलोज और पैक्टिन के जमाव के कारण कोने मोटे होते हैं। ठीक है, अब इसके थर्ड टाइप की बात कर लेते हैं, दृढ़ ऊतक। ठीक है, तो दृढ़ ऊतक मृत कोशिकाओं से मिलकर बनता है, जिसमें कोशिका जिसमें जीव द्रव्य नहीं होता है। दृढ़ ऊतक की लंबाई जो है एक मिलीमीटर से होकर 550 मिलीमीटर तक निर्भर करती है। यह पौधों को यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है। इन कोशिकाओं की आकृति गोलाकार, अंडाकार, बेलनाकार या डंबल की तरह होती है। यह लंबी पत्तियों को स्थिरता प्रदान करती है। ओके, तो यही आपका हो गया क्या क्वेश्चंस का आंसर अस्थायी उत्तक के तीनों प्रकार और तीनों का डिफिनेशन मैंने आपको बता दिया। ओके, तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। So thank you.